स्वस्थ शरीर के लिए जरूरी है कि आपके शरीर के हार्मोन संतुलित रहें। शरीर में हार्मोन्स असंतुलित होना आपको कई सारी बीमारियों का शिकार बना सकता है, जिसमें से एक kidney में आने वाली खराबी भी है। अगर आपको यूरिन रिलीज करने में दिक्कत महसूस हो रही है, इसके अलावा आपको जल्दी थकावट लग रही है, चेहरे और पैरों में सूजन हो रही है, तो आप सतर्क हो जाएं, क्योंकि ये सभी लक्षण kidney खराबी की तरफ इशारा करते हैं। तो आज हम आपको kidney रोग के लिए कौन से योग अच्छे हैं इस बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो हमारे आज के इस महत्वपूर्ण विषय को जानने के लिए आप हमारे वीडियो में अंत तक बने रहें, क्योंकि ये जानकारी आपके लिए बहुत खास है। और आप हमारी इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि जिन्हें kidney से जुड़ी कोई भी दिक्कत हो तो आपकी हेल्प से उन्हें भी राहत मिले। Hello and welcome to our YouTube channel Kidney Failure Treatment presented by KARMA AYURVEDA, जहां हम आपको आज बताने वाले हैं kidney रोग के लिए कुछ योग, जिसको अपने जीवन में शामिल करके आप रख सकते हैं अपनी kidney को स्वस्थ। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले बेहतर परामर्श के लिए आप अपनी समस्या हमें डिस्क्रिप्शन एरिया में दिए गए google form की मदद से बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय। ह्यूमन बॉडी में kidney, जिसका अपना अलग ही स्थान है। kidney का मुख्य कार्य खून को शुद्ध करना, बॉडी में पानी और नमक का संतुलन बनाए रखना और इसके साथ ही यूरिन सही मात्रा में रिलीज करना होता है। अगर kidney के काम को थोड़ा आसान भाषा में समझाएं तो kidney शरीर में एक फिल्टर मशीन की तरह काम करती है और अच्छी सेहत के लिए kidney का स्वस्थ होना बेहद जरूरी होता है। अब जानते हैं कि kidney रोग में आप कौन सा योग कर सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद होगा। तो चलिए जानते हैं पहला yogasan जो है वक्रासन। वक्रासन संस्कृत भाषा का शब्द है जो कि दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला वक्र और दूसरा आसन। यहाँ वक्र का अर्थ टेढ़ा होना या मोड़ने से लगाया जाता है, वहीं आसन का अर्थ है किसी विशेष परिस्थिति में बैठने, लेटने या खड़े होने से लगाया जाता है। जो भी इस आसन को करता है उसका शरीर अंदर से साफ होता है, यानी कि वक्रासन आपकी बॉडी के अंदर जमा टॉक्सिन्स को यूरिन के माध्यम से बाहर कर देता है, जिससे आप kidney में आई खराबी से दूर रहते हैं। इसके साथ ही वक्रासन आपकी बॉडी को स्वस्थ रखने में मदद करता है, जिसमें ये आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और आपके पाचन तंत्र को ठीक रखता है। kidney rogi इस आसन को कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ तब करें जब उन्हें डॉक्टर या किसी जानकार ने सलाह दी हो। और दूसरी बात, kidney के मरीजों को इस आसन को करने में कोई भी असुविधा महसूस हो तो वो इसको न करें। दूसरा है मंडूकासन। मंडूकासन को अंग्रेजी में फ्रॉग पोज भी कहा जाता है। मंडूकासन आपके हार्ट को स्वस्थ रखता है, इसके साथ ही आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल रखता है, जिससे आप डायबिटीज के शिकार नहीं होते।
ये आसन आपकी kidney फंक्शन को नियमित रूप से चलाने में मदद करता है। इससे आपकी kidney के काम में कोई दबाव नहीं पड़ता और आपको kidney से जुड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जिनकी kidney में खराबी है वो लोग भी इस आसन को कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि हमने आपको हमेशा कहा है कि बिना डॉक्टर और बिना जानकार की सलाह के कोई भी व्यायाम kidney के मरीज न करें, क्योंकि सभी kidney के मरीजों की शरीर की स्थिति अलग-अलग होती है। अगला है भुजंगासन। इस आसन को kidney के लिए काफी अच्छा माना जाता है। यह आपकी kidney को ठीक रखने में मदद करता है। अगर आप इस आसन को अपने जीवन में शामिल करते हैं तो इससे आपकी मांसपेशियां मजबूत होती हैं, शरीर में लचीलापन बढ़ता है, आप तनाव और थकान से दूर रहते हैं। इससे kidney के काम करने की कैपेसिटी में बढ़ोतरी होती है, जिससे आप kidney की परेशानी से दूर रहते हैं। लेकिन kidney के मरीज कोई भी योग बिना डॉक्टर की सलाह के अपने जीवन में शामिल न करें। इसके अलावा kidney के मरीज कपालभाति, अनुलोम विलोम और प्राणायाम भी करें, ये भी उनकी kidney के लिए ठीक होगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।